अब करते हूं आप स्वाइब आप स्वाइब अपने घरों में अफ्वूस होंगे तो इतनी ज्यादा ट्राफिक और इतना ज्यादा शोर सुनके गबराना नहीं है क्योंकि मैं आज निकला हूं पैनिंग में मैं पिछले दो मां से रह रहा हूं लेकिन मैंने पैनिंग आई-लैंड का जूंसा कैपिटल है वह अभी तक नहीं देखा तो उस कैपिटल की तरफ में आया हूं इसको एक्सप्लोर करेंगे तो इसका नाम है जौर्ज टौन तो हम लोग आज इस वीडियो में जौर्ज टौन को एक्स्प्लोर करेंगे मीट करता हूं आपको यह पसंद आएगी तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं चैनल को सब्सक सब्सक्राइब यूनेस्को में भी आती है उसकी तरफ जा रहे हैं गारी जौन सी है वो मैंने पार्किंग लगाई है मैंने यहां से के लोकल बंदों से पूछा था कि सबसे बहुतरीन पार्किंग कुन सी है उन्होंने मुझे का था कि फस्ट अवेन्यू एक शापिंग माल है उदर पार्क कर लें और उदर पार्क करके आप वाग करके सारा जोंसा जौश टोन है वो एकस्प्लोर कर सकते हैं तो मैंने उदर तो नहीं पार्क की मैं देशी बंद हूँ मैंने उससे भी बेहतर जुगात लगाया उसकी बिल्कुल समने की साइड में एक पार्किंग अ और आप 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 पार्क कर सकते हैं और वह स्क्यूर भी है जगह तो आप लोगों से मुलाकात होती है आर्ट स्ट्रीट में जाके तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बोला था गबराना नहीं है ट्रैफिक देखे गबराना नहीं है और अब आप लोगों ने यहां पर राश्दे के गबराना नहीं है और यह एरिया देखने के बाद मैं कह सकता हूं कि युनेस्को वालों ने कोई गलत डिसीजन नहीं किया क बहुत ही अच्छा decision किया हुआ और बहुत ही मज़ा आरहा है hopefully आप लोग में नजॉए कर रहे हैं बहुत ही मज़ा आरहा है तो हमारा नेक्स टॉप च्यू जेटी था जो के स्ट्रीट ऑफ आर्ट से तक्रीमन दस से पंदरा मिनट की वाकिंग डिस्टेंस पे था यहां पे आपको बहुत सी गिफ्ट शॉप मिलेंगी और यह एरिया भी युनेस्को के अंदर आता है बहुत प्यारा एरिया है यहां से आप पूरे समंदर का व्यू कर सकते हैं और करती की भी राइड ले सकते हैं तो दोस्तों मैं फुली पैक्ड हूँ आप लोग देख सकते हैं और वह चीज जो हमने जर्मनी में ने की मैं काफी अर्से से करना चाहरा था शुप की सुवारी तो यहां पे मोस्म भी बहुत आला है आते हुए बहुत दूप निकली हुई थी और वीडियो भी बहुत अश किसी दूसरे ग्रूप के साथ जा रहो हूँ और होफुली हम लोग अच्छी साइट व्यूइंग कर सकें इदर से यह लोग एस्व पीस का बहुत ज़्या रख रहे थे अगर आप इदर आएं तो इस शौप से लाजमी शिप राइट कीजिए गगर कि अच्छी से जूब चारे आप प्रयोव चारे बहुत शावार कीजिए से कण्छी साथ आपने लाग पार आप दूब हूआएंग का इस्वार बहुत बट्राइटिए. आपने दूब्स प्रिस्वाभ प्रिस्पी आभ दोब्स, रखवाब साथ. तो दोस्तों इस तरह की हरकत जो अभी मैं कर रहा हूं जर्मनी में तो सोच भी नहीं सकते जर्मनी में असी कष्टियां होती भी नहीं है कष्टिया हर जगा से फैक्ड होती है तो यहां पे देखिए अपन के महौले बहुत मज़ा आरहे हैं और बहुत डेंजरस काम हो रहा कि मैं पिलकों कर साफली के अंड में खर होँ और बास ना पूछें जो नजारे हैं वो तो बहुत आला नजारे हैं यहां पर वोपली आप लोग भी मज़ा कर रहे हैं तो कष्टी की राइट करके मैंने तो बहुत इंजॉय किया और बहुत अच्छे व्यूज लिये हैं अमीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होंगे आप मैंने सिर्फ सुभा का नाश्ता किया हुआ है और इधर काफी ज़्यादा गूम में फिरे हैं तो आप मुझे बूख लगी है तो यहां से मैंने लोकल बंदों से पूछा था कि कौन सी बेस्ट प्लेस है खाना खाने के लिए डिफरेंट स्ट्रीट फूड यहां पर उसको चेक करने के लिए तो उन्होंने एड्रस बताया अब हम वहां पर जा रहे हैं तो अभी बहुत कुछ है एक्स्प्लोर करने को आप लोग कहीं ना जाहिएगा साथ रहिएगा क्यूंकि एंड में एक बहुत मज़े की चीज आने वाली है चलें आप चलते हैं स्ट्रीट फोड की तरफ तो दोस्तों इतनी ज़्यादा आप्शन्स देखने के बाद समझ नहीं आ रही है क्या खाएं बहुत ज़्यादा इदर चीज़ें और कुछ चाइनीज बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं कुछ चीज़े मुझे नहीं पता वह क्या हैं उन पे मैं हाथ में डाल सकता आइड़न तो मैंने सिंपल एक स्टाल से चिकन पीसीज लिये हैं जो उत्मे फ्राइड किये थे तो मैं वह खा रहूं और उसका टेस्ट करते हूं आपको बताते हैं यह कहते हैं बहुत मज़े का टेस्ट है और इसकी प्राइब सिर्फ टू रिंगर थी मतलब पचास सेंट से भी कम और मज़े कहा है अभी और भी हम चाक करते हैं हमें क्या मिल रहे हैं खाना खाने के बाद मैं एक शॉप में गया जो के एक स्टोरियर टेलिंग शॉप थी और वहां से मैंने ड्रिंक पिया उनका ड्रिंक बहुत मज़े कह था और इस शॉप की डेकॉरेशन और शॉप का स्ट्रॉक्चर भी बहुत अच्छा था जो के लाइका स्टोरिय टेलिंग शॉप थी इसका नम वनस अपोना टाइम था तो मुझे मलेशिया में जब से मैं आया ह है और मिलेशिया की जो सबसे बेस्ट चीजे मुझे लगी है उनमें से ड्रिंक या एक ड्रिंक भी पी लिया है बहुत अच्छी शॉप थी अगर आप इदर आएं तो वह लाजमी विजिट करें और अब जो इसकी चीज करने जा रहे हैं वह काफी पैनिंग की जोर्ज टॉ करफेक्ट है दूप नहीं है बादल थोड़े से हैं लेकिन होफुली हम सूरज के गरूप होने का मनजर भी उदर से कैप्चर कर सकें तो मैं बहुत अक्साइटीड हूँ तो चले चलते हैं उदर आँ मिल भी है कि इस बिल्डंग को कॉम्टाब या फिर टॉप बिल्डिंग कहा जाता है जो पैनिंग की सबसे बड़ी ब्रींग है और इस बिल्डंग की हर फ्लोर में आपको डिफर्इंट अक्तीटीच करने को मिलेगी यहां पर जॉंबी का पार्क है यहां पर डाइनास करने के लिए स्काइवार्ट पर जाने के लिए क्यूंके मौसम अच्छा नहीं था और जैसी मौसम अच्छा हुआ इनों ने मुझे उपर जाने दिया इस बिल्डिंग की टोटल हाइड 245 मीटर है और यह वला एरिया 66 फ्लोर में है यहां आने की टिकट तक्रीबं 61 रिंगर्ट है लेकिन अगर आप 2-3 दिन पहले या एक हफ़ता पहले बाई करेंगे तो आपको सस्ती परेगी यह वला एरिया जोंसा है यह स्काइवाक का मेन ए सकते थे और काफी लोग डर है यहां पर वाग करने से और इस बलंदी से पूरे शहर का वियू करना बहुत ही पुरकशिश लग रहा था इस लाइटिंग में पैनिंग जोंसा है वह बहुत ही डिफरेंट लग रहा था और बहुत ही प्यारा लग रहा था अगर आप लोग इ तो दोस्तों आज थे हम Penning Island के Capital एरिया में जिसको George Town कहते हैं मुझे तो यहां पे बहुत मज़ा आया मैंने कोशिश किया एक दिन में मैं जो भी इदर कर सकता था एक पूरा दिन भी नहीं था क्योंकर मैं इदर दिन को आया हूं तो जो भी कर सका वह एक्टिविटी मैंने की ह अब इन में से कोई परेस्ट को चूज़ करना मेरे लिए मुशकिल हो रहे है क्योंकर वैंने चार एक्टिविटी कि की है और चारो बहुत मज़े की ती यह मैं आप लोगों पर चोड़ता हूं आप लोग अपनी परेस्ट अस पीपिटी बिताएं कि कौन सा एरिया आप लो झाल झाल